नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की वीडियो में हम फूलों से माला कैसे बनाते हैं, दरवाजे पे टांगने के लिए तोरण किस प्रकार बनाया जाता है वो मैं आपको बताऊंगी। तो दरवाजे का तोरण बनाने के लिए बच्चों सबसे पहले हमें कुछ पत्ते चाहिए। इसमें आम के पत्ते हैं, ये देखिए, ये आम का पत्ता है और ये अशोक के पत्ते हैं। तो ऐसे कुछ पत्ते आप ले लीजिए, आम के पत्ते और अशोक के पत्ते। फिर उसके बाद हमें फूल चाहिए। तो देखो ये फूल है गेंदे का फूल है, एक नारंगी कलर का है और एक पीला कलर का है। तो इन दोनों फूलों और पत्तों की सहायता से आज हम गेंदे का तोरण तैयार करेंगे दरवाजे पर लगाने के लिए। ठीक है, तो कैसे बनाया जाता है आप लोग इसे देखते रहिए, मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, एक हम सुई लेंगे, सुई में हम धागा डालेंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर मैंने धागा डाल दिया है, ये हमारी सुई है। और तोरण बनाने के लिए बच्चों हमें बड़ी सुई की आवश्यकता होती है। मेरी सुई थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, लेकिन आपकी तो अच्छी होगी सीधी सीधी, है ना। तो चलो, लेकिन आज हम इसी से बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने धागा डाल दिया है, दिख रहा है आपको? ये देखिए। अब मैं आगे कैसे करते हैं आपको बताती हूँ। तो ये देखो बच्चों, ये मैंने सुई में धागा डाल दिया है, दिख रहा है। अभी हमारा डोर बड़ा है, दो डोर है, इसलिए मेरा धागा लंबा है। सबसे पहले हम जो आपको फूल पसंद है, मुझे ये नारंगी ऑरेंज कलर का बहुत पसंद है, तो पहले मैंने ऑरेंज कलर का लिया। ऐसे हम सुई में डालेंगे और इसको धागे के आगे आगे सरकाते जाएंगे, ठीक इस प्रकार जैसे मैं करके दिखा रही हूँ ना। ये देखिए, ये सबसे पहले हमें अपने दरवाजे का माप भी ले लेना है बच्चों, ठीक है। अब एक हो गया, फिर हम डालेंगे दूसरा। ये देखो यहाँ से हम ऐसे डालेंगे, यहाँ से निकालेंगे और फिर इसको ऐसे पीछे कर देंगे।
अब इसके बाद हम दो फूल डाल चुके हैं। अब हम एक पत्ते को पहले ऐसे डबल फोल्ड करेंगे, फिर ऐसे फोल्ड कर देंगे और सुई डालेंगे और फिर उसे भी हम फूल के पास सरका के लेके जाएंगे। तो ये देखो बच्चों, ये हो गया। अभी इसके बाद हम येलो कलर डालेंगे। अगर आपके पास ज्यादा कलर के फूल हैं तो आप सभी रंगों का इस्तेमाल करिए। मेरे पास तो सिर्फ दो रंग है, ऑरेंज और येलो, तो मैंने दो रंगों का उपयोग किया है। आप अपने मनपसंद और रंगों का उपयोग कर सकते हो। आज बच्चों हमारे यहाँ कल गणपति बैठेगी तो हम लोग उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि चलो मैं अपने बच्चों को भी दिखा दूं। तो ये देखो बच्चों, दिख रहा है ना? इसी प्रकार जितना लंबा हमारा दरवाजा है हम उतना लंबा हार बना लेंगे। ठीक है, चलो आप लोग देखते जाइए, मैं बनाते जाती हूँ। तो बच्चों ये देखो, ये हमारा तोरण तैयार हो गया। देख रहे हैं कितना लंबा है? ये देखिए, ये देखिए। तो ये दरवाजे पे लगाने के लिए हमारा तोरण तैयार हो गया है। तो अब इसे हम अपने दरवाजे पर लगा सकते हैं। दिखाई दिया सबको? तो जब आप लोग स्कूल आएंगे तो आप लोग एक तोरण बना कर लाइए अपने। और तोरण बनाते समय बच्चों, अगर आप छोटे हो तो आप अपने मम्मी पापा की मदद ले सकते हो। ठीक है तो बच्चों, ये हमारा तोरण तैयार हो गया है। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। तो आज का हमारा ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।